हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। और आज करने वाले देखिए हम यहाँ पे एक जीके का बहुत ही अच्छा सा प्रैक्टिस सेट। और देखिए ये जो आज का प्रैक्टिस सेट होगा इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक या दो मिनट आपसे बात करना चाहूँगा जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपके बात करने वाले यहाँ पे आपके आपके एग्ज़ाम के समय को लेके। देखिए दोस्तों आपके दो पेपर होने, एक होना आपका ये फर्स्ट पेपर और एक होना आपका ये सेकंड पेपर। देखिए आपका फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर में भी इनमें सभी में सौ सौ क्वेश्चन होंगे और इस एग्ज़ाम के लिए आपको जो समय मिलेगा ये मिलेगा आपको तीन घंटे का समय। तो देखिए आपके पास समय काफ़ी है और इसके लिए भी आपका तीन घंटे का समय होगा, तो समय काफ़ी है। बस अभी अच्छे से जितना भी हो उतना आप पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए आपका जब तक एग्ज़ाम ना हो। तो इसमें देखिए अगर आपसे क्वेश्चन आता है तो देखिए यहाँ पे जैसे जीके है और हिंदी है तो आप सौ क्वेश्चन जो ये होंगे मुश्किल से मुश्किल आप एक से डेढ़ घंटे में आप पूरा पेपर फिनिश कर दोगे अगर आपको ये आता है। ये कब करोगे? जब आपने टॉपिक वाइज अच्छे से पढ़ा होगा। तो मैं यही कहना चाहूँगा आपको, जो भी आप अभी पढ़ रहे हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा पूरा कवर करें और टॉपिक क्लियर करें। अभी आपके पास काफ़ी समय है, आपका रिवीजन भी हो जाएगा और अगर आप जैसे आपके पास बुक्स होगी उसको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए। अब देखिए यहाँ पे कुछ कमेंट्स आए थे, देखिए मैंने इसलिए बताया आपको क्योंकि जैसे कमेंट है इसमें दिया है कि डिटेल्स में पढ़ा चुके हैं पहले, फिर यहाँ समय क्यों बर्बाद कर रहे हैं। तो आपका ये बोले हैं कि आप डिटेल्स में जो पढ़ा रहे हो आप वो यहाँ पे गलत कर रहे हैं आप, लेकिन मैं अपने तरीके से यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, आप सभी का सपोर्ट है, आप बोलते हैं इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा डिटेल्स में पढ़ा रहा हूँ। नहीं तो मैं भी ये है कि आपका 10 मिनट में आपका 20 क्वेश्चन कराने लगूँ, लेकिन उसका फ़ायदा क्या होगा जब तक आपका टॉपिक क्लियर नहीं होगा या आपको मालूम नहीं होगा आपका ये क्वेश्चन कहाँ से आया है। जो आप देखिए दोस्तों संघर्ष कर रहे हैं वो आप फ्री सीट के लिए कर रहे हैं। देखिए मेरा ये रैंक कार्ड जो था ये आपका ये एडमिशन था, ये 2017 में मैंने एंट्रेंस दिया था। इसमें मेरा जो रैंक था देखिए जनरल रैंक था मेरा छियासठ सौ नवासी और इसमें जो कैटेगरी रैंक था वो था मेरा इकतीस सौ अठासी और मैं मेरा ये कैटेगरी कौन सा था, ओबीसी था, लेकिन यहाँ पे जो मुझे सीट अलाउट हुई थी गवर्नमेंट सीट वो हुई थी जनरल, जनरल में देखिए, ठीक है। इसी के साथ साथ आपके लिए मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपका देखिए अब की बार जो आपके फॉर्म है वो कितने हैं, वो है आपके चार लाख फॉर्म है, चार लाख स्टूडेंट है आपके, साढ़े चार लाख है वैसे, ये मान लीजिए चार सवा चार लाख तो इसमें एग्जाम देंगे। अब आपकी जो सीटें हैं गवर्नमेंट सीटें जिसके लिए आप इतनी मेहनत कर रहे हैं आप दिन रात, तो वो है आपकी दस हज़ार। अब इन भाई साहब को मैं ये कहना चाहूँगा क्योंकि आपकी ये देखिए जैसे आप कमेंट कर रहे हो दूसरों को कि डिटेल्स में पढ़ाना गलत है, तो आपके तरीके से नहीं पढ़ेंगे सब, अब सभी का तरीका अलग-अलग है। अब देखो यहाँ पे चार लाख स्टूडेंट है और यहाँ पे आपकी सीट कितनी है, मात्र और मात्र ये आपकी दस हज़ार है, बहुत सीट है ये आपकी। तो चार लाख के अंदर से आपको आना है, दस हज़ार के अंतर्गत आना है, तो आपको कुछ यूनिक करना पड़ेगा, थोड़ा सभी से अलग हटके करना पड़ेगा। जैसे सब करते हैं ऐसे नहीं करना आपको, कुछ अलग तरीके से पढ़िए, थोड़ा सा अपना तरीका बदल दीजिए पढ़ने का, क्योंकि गवर्नमेंट सीट पाना बहुत आसान है। क्योंकि आपका देखिए जो सिलेबस है ना, आप सिलेबस नहीं देखा, आपने एक सब्जेक्ट पे फोकस कर लिया पूरा, एक पे कर लिया, दो पे कर लिया, क्योंकि यहाँ पे आपके पास चार सब्जेक्ट है। अगर आप चारों पे करते और चारों को टॉपिक वाइज कवर करते हैं ना अच्छे से, खुद से मेहनत करके, ठीक है, जहाँ से भी आपको हेल्प मिले वहाँ से आप तैयार करते हैं, तो आपको कोई नहीं रोकेगा गवर्नमेंट सीट से। अगर आपकी दिमाग में यही रहेगा कि मुझे दस मिनट में मुझे चाहिए यूट्यूब के अंदर तीस क्वेश्चन चाहिए, आप ये बता दीजिए तीस क्वेश्चन आप करके कहाँ जाओगे आप? तो भाई तीस क्वेश्चन आपने कर लिया, पचास क्वेश्चन कर लिया, सौ क्वेश्चन कर लिया, एक हज़ार क्वेश्चन कर लिया, वो आपको इतना बेनिफिट नहीं देगा। अगर आपके टॉपिक क्लियर है तो आपको कोई नहीं रोक पाएगा। तो तरीका अपना बदल दीजिए। लोगों का काम है कमेंट करना, एक दूसरे को बोलना कि ये गलत है वो गलत है, अपने अंदर नहीं देखेंगे, दूसरों को बोल देंगे। दूसरों की गलती तो एकदम दिखाई दे जाएगी, अपने अंदर कुछ नहीं है। तो दोस्तों आपको अपने तरीके से पढ़ना जैसे आपको अच्छा लगता है। बस देखिए अगर ये सीटें आपके सामने हैं कि कितने स्टूडेंट हैं, तो आपको तरीका थोड़ा सा बदलना होगा, आपको कोई नहीं रोकेगा आपका फ्री सीट के लिए। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपका मैंने समय काफ़ी ले लिया, लेकिन ये बताना ज़रूरी था क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये होगा कि प्रैक्टिस सेट कितना लगाए कितना ना लगाए। भाई अगर आप पूरे बीएड के अंदर दस प्रैक्टिस सेट भी लगाते काफ़ी है अगर आपने टॉपिक क्लियर की है, सब्जेक्ट क्लियर की है। तो यहाँ पे चलिए दोस्तों, यहाँ पे पहला जो क्वेश्चन है, यहाँ पे महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस पल्लव शासक के शासनकाल में हुआ था? जल्दी से सभी कमेंट करें। तो ये किसके शासनकाल में हुआ था? ये हुआ था नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल में, हो जाएगा बी ऑप्शन। अब देखिए यहाँ पे मंदिर से रिलेटेड 2017 में जब मैंने एग्जाम दिया था उस समय भी आए थे आपके, जैसे आपका कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है उसको ब्लैक पगोड़ा कहा जाता है, वो भी आया था। इसके बाद आपका वो देख लीजिए मध्य प्रदेश में चंदेलों का है जो मंदिर है खजुराहो का, और इसके बाद आपका राजस्थान का है दिलवाड़ा का जैन मंदिर जो माउंट आबू पर्वत पे स्थित है, वो देख लीजिए। आप मंदिर वाला जो ये टॉपिक है मैंने करा रखा है उसको आप कवर कर लेना या अपना बुक से भी, क्योंकि एक या दो क्वेश्चन मंदिर से रखा आपको मिलेगा जरूर।
चलिए इसके बाद यहाँ पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है अभी, निम्नलिखित में से वह अंतिम बौद्ध राजा कौन सा था जो संस्कृत का महान विद्वान और लेखक था? तो जल्दी से कमेंट करें आप सभी। तो आपको शायद मालूम हो गया होगा इसका आंसर। तो इसका जो आंसर होगा, देखिए हमने किसकी रचनाएं पढ़ी है, आप पहले भी प्रैक्टिस सेट जो हमने किया है तो आपने सुना होगा जो प्रियदर्शी का नागानंद और रत्नावली जो है वो किसकी है, तो ये है हर्षवर्धन की। तो ये क्या था, ये संस्कृत का महान विद्वान और लेखक था। कौन कौन सी रचना है इनकी? प्रिय नाग रत्न इनकी, यानी कि प्रियदर्शी का है नागानंद और रत्नावली, ये तीन इनकी पुस्तक है। इसी के साथ साथ ये देखिए, ये इनके शासनकाल में या इनके दरबार में कहे तो एक बाण भट्ट था। कौन था? बाण भट्ट की रचना आप सभी जानते हैं, कादम्बरी है, चंडी शतक है और हर्ष चरित्र है इसकी, ठीक है। इसी के साथ साथ यहाँ पे आगे इनके बारे में देखें तो अशोक के बारे में और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं आपके एग्जाम में, तो आपका ये बनेगा कि अशोक की जो शिलालेख थे, ब्राह्मी लिपि का सबसे पहले जो शिलालेख पढ़ा गया वो पढ़ा गया था अठारह में ब्राह्मी लिपि का शिलालेख ये पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने। कहाँ के थे? फ्रांस में थे, फ्रांस के थे ये। इसके बाद आपका इन्होंने एक युद्ध भी लड़ा था अशोक ने, कौन सा था ये? ये था इनका दो सौ इकसठ ईसा पूर्व या आपका बीसी, ये लड़ा था, कलिंग का युद्ध था ये, कलिंग का युद्ध। ये तोसली के जो राजा नंदराज थे उन पे ये आक्रमण किया था। और इसका जो वर्णन है ये कलिंग के युद्ध का, ये है अशोक के तेरहवें शिलालेख में। किस शिलालेख में है? तेरहवें शिलालेख में है। चलिए आगे इसके बाद अगर यहाँ पे बात करें कनिष्क के बारे में, तो कनिष्क आपको मालूम है कि कुषाण वंश का सबसे शक्तिशाली सम्राट था और इन्होंने एक संवत भी चलाया था अठहत्तर ईस्वी में, शक संवत, है ना। इसी के साथ साथ यहाँ पे इनके दरबारी के बारे में देख लेते हैं। यहाँ पे एक अशु घोष था जिन्होंने लिखी थी बुद्ध चरित्र। इसके बाद यहाँ पे एक था चरक जो वैद्य था, इसके बाद नागार्जुन था, ये जो बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए जो है विदेश में गए। पार्श्व भी था और वसुमित्र। आपको मालूम है जो इन्होंने चौथी बौद्ध संगति करवाई थी कुंडलवन कश्मीर में, उसकी अध्यक्षता इन्होंने की थी वसुमित्र ने। चलिए आगे यहाँ पे और बिंबिसार के बारे में देख लो। यहाँ पे बिंबिसार जो है ये, ये हर्यक वंश का ये संस्थापक माना जाता है बिंबिसार, और इसको, इस वंश को कहते हैं पितृहंता, पितृहंता, क्योंकि इनका जो पुत्र था अजातशत्रु ने इनकी मृत्यु जो है हत्या की थी, और अजातशत्रु की हत्या उनके पुत्र ने की थी उदयन ने, तो इसी वजह से इनको कहा जाता है पितृहंता वंश। ठीक है, चलिए आगे, यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन है भी, पृथ्वीराज रासो निम्नलिखित में से किसने लिखा था? तो ये जो लिखा था पृथ्वीराज रासो, जल्दी से कमेंट करें आप सभी, ये लिखा था चंदबरदाई ने। इसमें हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, सी ऑप्शन होगा इसमें। और इनके बारे में चंदबरदाई ये कौन थे? ये थे जय, इसके आपका पृथ्वीराज तृतीय या पृथ्वीराज चौहान, या इसको कहते थे राय पिथौरा, ये मित्र थे इनके, पृथ्वीराज चौहान के मित्र थे। और इसी के साथ साथ इनकी जो पत्नी का नाम है देखिए पृथ्वीराज चौहान की, ये थी संयोगिता। संयोगिता कौन थी? ये जयचंद की पुत्री थी। और इन्होंने युद्ध लड़े पृथ्वीराज चौहान ने गोरी के साथ ग्यारह सौ इक्यानवे में, एक लड़ा था ग्यारह सौ बानवे में, ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध और बानवे में तराइन का द्वितीय और निर्णायक युद्ध, जिसमें द्वितीय युद्ध में जो है मोहम्मद गोरी की विजय हुई थी इसमें। इसके बाद यहाँ पे जयचंद के, जयदेव के बारे में क्या आता है क्वेश्चन आपका एग्जाम में, इन्होंने लिखा था गीत गोविंद। गीत गोविंद के लेखक कौन है? तो ये है आपका जयदेव। बाणभट्ट की आप रचना जानते हैं कौन सी है? एक तो है आपका कादम्बरी और एक है आपका हर्ष चरित। हर्षवर्धन का इन्होंने चरित्र जो है वर्णन किया था और इनकी एक पुस्तक है चंडी शतक। इसके बाद भवभूति, भवभूति की जो पुस्तक है वो है, ये रचना है उत्तर राम चरित या उत्तर रामचरितम, किसकी पुस्तक है? यह है आपकी भवभूति की। तो यहाँ पे देखिए एक प्रैक्टिस सेट की जगह आप चार प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं, तो इसी तरीके से आपको थोड़ा सा अलग करना है सभी से। इसके बाद यहाँ पे आगे क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? जल्दी से आप सभी कमेंट करें, विश्व की सबसे लंबी नदी ये हो जाएगी नील नदी, आपका होगा डी ऑप्शन इसमें। अब देखिए लंबी पूछी जा सकती है भारत की या विश्व की, या आपकी चौड़ी पूछी जा सकती है भारत की या विश्व की। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे गंगा पुत्र नील अमे। अब यहाँ पे ये ट्रिक क्या होगा, ये कितनी नदी होगी, ये होगी आपकी चार नदी। इसको लिख देते हैं हम एल और बी, यानी कि एल से हो जाएगी लॉन्ग यानी कि लंबी नदी, और बी से हो जाएगी आपकी यहाँ पे आपकी एल बी एच आपने सुना होगा देखिए, तो बी से हो जाएगा आपका यहाँ पे चौड़ी नदी, ठीक है। अब यहाँ पे भारत की लंबी नदी गंगा, चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र। इसी तरीके से विश्व की लंबी नदी नील नदी और चौड़ी नदी आपसे पूछी जाए तो ये हो जाएगी आपकी अमेजन नदी। एल बी गंगापुत्र नील अमे, आप इसको बिल्कुल समझ गए होंगे, ठीक है। सिंधु वगैरह के बारे में आप जानते हैं, ये हमने पिछली वीडियो में भी पढ़ा था, जो ज्योग्राफी की जो ये वीडियो थी। इसके बाद यहाँ पे छत्रक शैल विशिष्ट प्रकार की भू आकृतियां है जो, बताना आपको जल्दी से कमेंट करें। छत्रक शैल नदी घाटियों में, पर्वत शिखरों पर या तटीय क्षेत्रों में या मरुस्थलों में दिखाई देती है। तो ये जो शैल है, ये चट्टान है, ये कहाँ दिखाई देती है? ये दिखाई देती है आपकी मरुस्थलों में दिखाई देती है। आपका हो जाएगा इसमें दोस्तों डी ऑप्शन। आप सभी के कमेंट जो है आपके आ रहे, बिल्कुल करते रहिए जल्दी से। और छत्रक शैल की आकृति जो है आप वो भी देख लीजिए इसमें। छत्रक शैल सभी ने देखा होगा ये बुक्स में, छत्र के आकार की, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए ये शैल है, ये भी छत्र के आकार की है। तो ये है आपकी कहाँ पे मिलती है, ये मरुस्थलों में आपकी मिलती है। इसके बाद यहाँ पे आगे आपको ये मिलान करना है, राइटर डैम, पेरिस, बुडापेस्ट या वाशिंगटन, ये किस नदी के किनारे है? जल्दी से आप मिलान करिए इसमें। तो पेरिस मिल जाएगा किससे आपका, ये सीन से मिलेगा। राइटर डैम डम ये मिल जाएगा आपका राइन से। इसके बाद वॉशिंगटन मिल जाएगा आपका पोटोमैक से, और बुडापेस्ट मिल जाएगा आपका डैन्यूब से। तो इसमें इसी तरीके से यहाँ पे पहले आना है आपका तीन, इसके बाद आना आपका एक, और इसके बाद आपका चार, और इसके बाद आना आपका यहाँ पे दो। तो तीन एक चार दो जिसमें आएगा वही इसका आंसर होगा। अब यहाँ पे इसको देख लेना, राइटर डैम रा, रा से यही है आपका, और रा से भी आपका ये है, बिल्कुल सेम है। इसके बाद पेरिस, आपको मालूम है कि जो पेरिस है वो विश्व का सबसे सुंदर शहर है। सुंदर यानी कि बहुत अच्छे अच्छे सीन हो गए वहां पे, तो सीन यहाँ पे ये आ रहा है, इसको मिलान कर देना, ठीक है। वॉशिंगटन टै आ रहा है इसमें, और यहाँ पे भी आपका टै आ रहा है पोटोमैक, ठीक है, वाशिंगटन और इसमें भी आपका टै है। इसके बाद बुडापेस्ट, इसमें आधा से आ रहा है इसमें, और इसमें आधा न आ रहा है, तो इसको ऐसे देख लेना आप इसमें। वैसे टॉपिक मैंने करा रखा है कवर आपका, तो इसमें आपका हो जाएगा आंसर, कौन सा हो जाएगा? पहले क्या था? पहले तीन एक चार दो, इसमें आपका सी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों। चलिए आगे, और आपको कमेंट करना जल्दी से, स्वेज नहर किस किस को जोड़ती है? स्वेज नहर कमेंट करें आप सभी, अच्छा क्वेश्चन है। और इसी तरीके से आपके क्वेश्चन आते हैं। ये टॉपिक है एक, इसको देख लेना। तो स्वेज नहर जो जोड़ती है ये भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है, ये ऑप्शन हो जाएगा इसमें राइट आपका। चलिए आगे, ये है आपका जनजाति से रिलेटेड। रेड इंडियन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के है? रेड इंडियन ये हमने कवर भी किया था ज्योग्राफी वाली क्लास में जो टॉपिक वाइज थी। तो ये है आपकी उत्तरी अमेरिका की, हो जाएगा आपका सी ऑप्शन। और आप जो तैयारी कर रहे हैं इसके लिए इंडिया का मैप और एक वर्ल्ड का मैप अपने पास में रखें, उससे सीधा सीधा आपका बहुत अच्छे से तैयारी हो जाती है। जैसे आपका यहाँ पे ये है उत्तरी अमेरिका, नीचे हो जाएगा आपका दक्षिण अमेरिका, यहाँ पे आपका, यहाँ पे ये भारत मान लिया तो ये हो गया आपका एशिया और ये हो गया आपका यूरोप। नीचे क्या है आपका, ये है आपका अफ्रीका, ठीक है। और यहाँ पे आपका साइड में ये हो जाएगा आपका ऑस्ट्रेलिया, और यहाँ पे जो है आपका ये है आपका अंटार्कटिका महाद्वीप, जो बर्फीला महाद्वीप है, जो रिसर्च सेंटर है, बने होते हैं सभी लगभग रिसर्च करने के लिए देशों के। तो इसी तरीके से आप मैप की सहायता लें, क्योंकि आपका जो ज्योग्राफी है ना, लगभग आपका सिक्सटी परसेंट ज्योग्राफी जो है ये आपका पूरा मैप पे हो जाता है आपका। अगर आपका देखिए हिस्ट्री में यूज़ करते हैं तो हिस्ट्री में ज़्यादा नहीं, आपका लगभग फोर्टी परसेंट यूज़ होता है आपका मैप, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे कमेंट करें जल्दी से, रोम शहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बसा है? रोम, तो ये है आपका टाइबर नदी हो जाएगा, इसमें बी ऑप्शन होगा। अब कैसे इसको मिलान करना है, अगर आप भूल जाओ, टाइबर रे आ रहा ना, रे रे से क्या हो गया भाई, ये सीधा सीधा रोम हो जाएगा आपका, इसमें टाइबर रोम हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जैसे राइन आ रहा है, रा से क्या बनता है, राइटर डम बनता है। ये जो नदियाँ होती है ना, केवल आपको एक बार लिखनी है नोट्स में, अपने याद करने की जरूरत नहीं होती, पूरा ऐसे ही होता है, पूरा नाम पे आधारित ही ये, ठीक है। चलिए आगे, और ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था और 2019 में भी आया था ये क्वेश्चन आपका। लाल मरद्दा में लाल रंग किसके आलेपन के कारण आ जाता है? तो ये किसके कारण आता है? ये आता है आपका लोहा के कारण या लोहा ऑक्साइड के कारण, है ना, या इसको कहते हैं फेरिक ऑक्साइड, ध्यान रखना इसको, फेरिक ऑक्साइड या लोहा ऑक्साइड या लोहा के कारण आता है। ये आया था 2019 में। और दोस्तों आपका जो ओरिजिनल पेपर होता है ना, मिलता नहीं, वहीं पे रख लिया जाता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो पूरा का पूरा पेपर लिख लाते हैं अपने एडमिट कार्ड पे, तो इसी वजह से मुझे ये क्वेश्चन मालूम है, ये क्वेश्चन आया था। और मुझे 2017 वाले भी, जैसे मैंने आपको काफ़ी सारे बताए हैं जो डिस्कस भी किए आपके साथ। चलिए आगे, तो इसमें आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, दक्षिणी ध्रुव प्रदेश अंटार्कटिका में स्थित भारत के स्थायी अनुसंधान केंद्र का नाम है, क्या है इसका नाम? भारत चित्र निवास या गंगोत्री। तो आपका होगा इसमें डी ऑप्शन होगा, दक्षिण गंगोत्री। और देखिए ये अब नहीं है, ये नष्ट हो चुका है। और आपका अंटार्कटिका में जो है भारत के तीन केंद्र थे, जी एफ आई है ना, गर्लफ्रेंड ये आपका हो जाएगा, ऐसे कर लेना, जी से गंगोत्री हो जाएगा, एफ से फ्रेंड या मैत्री, ठीक है, एफ से फ्रेंड या मैत्री हो जाएगा, आई से इंडिया या भारती हो जाएगा। और आपको मालूम है जी से गंगोत्री ये आपका नष्ट हो चुका है, तो अब ये बचे केवल मैत्री और भारती। ये क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में। मैं आपको ये नहीं कि आपका जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है वो करा रहा हूँ, केवल जो आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है वो केवल यहाँ पे। आगे चलिए, कौन सा देश, कौन से देश पाक स्टेट से जुड़े हुए हैं? ये पाक जल संधि, तो आपका इसमें हो जाएगा भारत और श्रीलंका, आपका ये आपका ए ऑप्शन होगा राइट। और ये दोस्तों 2018 में भी ये क्वेश्चन आया था, ये बिल्कुल जो ऑफलाइन वाले स्टूडेंट थे उन्हों-, उन्होंने जो पेपर दिया था तो वे इस क्वेश्चन को लिख के लाए थे। तो इसमें जो कंफ्यूजन होता है पाक स्टेट जो ऑप्शन में आपको मिलेगा, यहाँ पे आपका चीन की जगह यहाँ पे आपको मिल जाएगा भारत है। आप सोचोगे कि पाकिस्तान और भारत होगा, पाक आ रहा ना इसमें, लेकिन ऐसा नहीं है। तो भारत और पाकिस्तान के बीच नहीं है, भारत एवं श्रीलंका के बीच है आपका ये पाक स्टेट या पाक जल डमरू, ठीक है। चलिए आगे, यहाँ पे आगे क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय किस रे-, रेखांश पर अपनाया जाता है? कमेंट करें आप सभी। तो ये अपनाया जाता है आपका साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी रेखांश है ना, या आपका अक्षांश। चलिए आगे, और भारत का मानक समय आपको मालूम है जो जीरो डिग्री जीएमटी है, कहाँ पे? यूके में या ब्रिटेन में, green mean time, Greenwich mean time. तो इससे कितना आगे है? तो इससे है आपका साढ़े पाँच घंटे आगे। आगे का मतलब यहाँ पे प्लस भी मिलेगा आपको, माइनस भी मिलेगा, लेकिन आपका प्लस में होगा साढ़े पाँच घंटे आगे, ठीक है।
और भारत में देखिए, भारत का जो मानक समय है केवल एक ही मानक समय है, और सबसे ज़्यादा जो टाइम जोन्स लगभग 12 के आसपास अपनाए जाते हैं वो फ्रांस के द्वारा। और भारत के जो उत्तरी पूर्वी राज्य है जैसे मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, वे अलग टाइम जोन की मांग कर रहे हैं उसमें उत्तरी पूर्वी राज्य, ठीक है। करंट का क्वेश्चन है वो भी। इसके बाद यहाँ पे आगे, भारत निम्नलिखित में से किस गोलार्ध में स्थित है? तो ये किसमें है? तो ये है आपका उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में आपका, इसमें हो जाएगा आपका ए ऑप्शन सही होगा। ये भूमध्य रेखा है या आपका विषुवत रेखा, कितने डिग्री? 0 डिग्री। और आपको मालूम है जैसे उत्तरी गोलार्ध में यहाँ पे साढ़े तेईस डिग्री पे कौन सी रेखा है, ये है आपकी कर्क रेखा। और ये साढ़े तेईस डिग्री पे यहाँ पे दक्षिणी गोलार्ध में ये है आपकी मकर रेखा। आपको मालूम है कि यहाँ पे देखिए जो भारत के मध्य से कौन सी रेखा गुजरती है, कर्क रेखा। तो कर्क रेखा कहाँ पे है? तो यहाँ पे आसपास जो है ये लोकेशन है आपकी भारत की, ठीक है। ये हो जाएगा आपका उत्तरी और पूर्वी यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे, और इसके बाद क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। संसार में मछली पकड़ने के स्थान वहाँ पाए जाते हैं जहाँ पे, आपको बताना है। तो जहाँ पे देखिए उष्ण एवं शीतल धाराएं मिलती है या ठंडी और गर्म जलधाराएं मिलती है, तो वहाँ पे ये सबसे अच्छा इनका स्थान माना जाता है पकड़ने का मछलियों का, और इनके लिए भी उपयुक्त है, क्योंकि यहाँ पे जो ठंडी एवं गर्म जलधारा बनती है तो वहाँ पे इनका जो भोजन है प्लैंकटन, इसका वहाँ पे बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, या इनके भोजन होता है एक तरीके से, इस वजह से ये मछलियाँ यहाँ पे ज़्यादा मिलती है। चलिए आगे, इसके बाद यहाँ पे भारत कोकिला किसे कहा जाता है, आप सभी जानते होंगे, ये कहा जाता है आपका सरोजनी नायडू को। बी ऑप्शन इसमें हो जाएगा आपका राइट। इसी के साथ साथ यहाँ पे सरोजनी नायडू या इनको कहा जाता है nightingale of India, nightingale of India. इसके बाद सरोजनी नायडू ऐसी भारतीय महिला थी जो पहली बार कांग्रेस की अध्यक्ष बनी, ये बनी थी 1925 में, कहाँ पे? कानपुर में, ठीक है। इसी के साथ साथ यहाँ पे आगे, और ये देखिए उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल भी बनी थी। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे होम रूल लीग जो आंदोलन था 1916 में जो चलाया था, उसमें भी इनका योगदान था। इसी के साथ साथ यहाँ पे इनका साहित्य में भी रुचि थी और ये जो है इनको केसर ए हिंद की उपाधि इनको दी गई थी और इन्होंने बाद में जो है वापस कर दी थी। इसी के साथ साथ 1930, 1930, 1931 और 1942 की घटनाएँ कुछ है देखिए, जैसे 1930 में क्या हुआ था आपका, सविनय आंदोलन हुआ था। सविनय आंदोलन में भी इनका योगदान था। इसी के साथ साथ यहाँ पे जो दांडी मार्च हुई थी 12 मार्च 1930 को, गांधी जी के साथ ये जो है नमक सत्याग्रह जो इन्होंने किया था उसमें भी गिरफ्तार हुई। इसी के साथ साथ 1931 में यहाँ पे आपको मालूम है कि तीन गोल में सम्मेलन हुए थे आपका लंदन में 1930, 1931 और 1932। तो दूसरे जो ये आ, वो था आपका गोलमेज सम्मेलन 1931 वाला, उसमें कांग्रेस ने पहली बार भाग लिया था और आपका कांग्रेस की ओर से गांधी जी ने भाग लिया था। तो गांधी जी के साथ ये जो है उसमें भाग लेने गई और 1942 में आपको मालूम है कि भारत छोड़ो आंदोलन हुआ और गांधी जी के साथ इनको जो है गिरफ्तार करके आगा खां पैलेस जो मुंबई पुणे में है उसमें इनको कैद कर दिया गया था। उसके बाद कुछ समय के बाद इनको छोड़ा गया। इसके बाद यहाँ पे बात करें विजयलक्ष्मी पंडित के बारे में, तो ये है आपका पीटी नेहरू की बहन है। इसी के साथ साथ आपका यूएनओ में भी ये राजदूत बनी थी। इसके बाद यहाँ पे सुचेता कृपलानी के बारे में आप कमेंट करके बताना जो आपको इनके बारे में कुछ डिटेल्स होगी। चलिए आगे, और यहाँ पे आगे डाक डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किसने आरंभ किया, तो ये किया था लॉर्ड डलहौजी ने। और आपका जो ये हड़प नीति थी, इसी के साथ साथ आपको मालूम है कि इनके समय में जो है पहली बार ट्रेन चली अठारह सौ तिरपन में मुंबई और थाने के बीच। इसके बाद यहाँ पे आगे कर्जन के बारे में आप जानते हैं 1905 में बंगाल का इन्होंने विभाजन किया था। इसी के साथ साथ यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है और लिख लेना, ठीक है। ये एक बड़े साहित्यकार थे, साहित्यकार या लेखक, ठीक है, लिटन के बारे में, लॉर्ड लिटन के बारे में। इसके बाद यहाँ पे आगे करेंगे या मरेंगे या करोगे या मरोगे, ठीक है, करो या मरो का जो नारा आप जानते हैं, गांधी जी ने राष्ट्र को यह सम्मो यह मंत्र किस जन आंदोलन के अवसर पर दिया था? ये दिया गया था आपका भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में दिया गया था, ठीक है। रोलैक्ट एक्ट सत्याग्रह आप जानते हैं कब हुआ? 1919 में हुआ था। और आपका जलियांवाला हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ, वो भी उसका डेट देख लेना। नमक सत्याग्रह 12 मार्च 1930 को हुआ, ठीक है। इसी के साथ साथ ऐसे एगो आंदोलन गांधी जी ने चलाया, ये 1920 में चलाया था आपका, ठीक है। तो ये सभी डेट है, इन्हीं में से आपका क्वेश्चन आएगा। चलिए आगे, खालसा पंथ की स्थापना किसने की? जो खालसा पंथ की स्थापना की थी ये की थी गुरु गोविंद सिंह ने। हो जाएगा आपका ए ऑप्शन होगा आपका राइट इसमें। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे सिखों के कुल जो गुरु हुए थे, कुल गुरु कितने हुए थे? वो हुए थे आपके दस। पहले कौन थे? पहले थे नानक जी, और जो अंतिम थे या दसवीं ये थे गुरु गोविंद सिंह। इसी के साथ साथ दो या तीन ऐसे ये गुरु हुए, जैसे अर्जुन देव है, इनका जो वध कराया था ये कराया था जहांगीर ने, और आपका तेग बहादुर जो है उनका जो या उनकी वध जो करवाई या हत्या करवाई वो करवाई थी औरंगजेब ने। किसने? औरंगजेब ने आपका। चलिए आगे, यहाँ पे आगे कमेंट करें जल्दी से, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन कब हुआ था? तो ये हुआ था आपका 1600 में, ये ऑप्शन आपका हो जाएगा राइट दोस्तों। इसके बाद यहाँ पे आगे, भारत में आलू की फसल शुरू की थी किसने की थी ये? तो ये की गई थी आपका पुर्तगालियों के द्वारा। इसके बाद यहाँ पे आगे, किसके शासनकाल के दौरान भारत में एक रुपये का सिक्का या टकसालित मिंट किया गया था? तो ये किया गया था, एक रुपये का जो सिक्का था ये शेर शाह सूरी के द्वारा ये किया गया था। और इनके बारे में grand trunk road, GT road का इन्होंने निर्माण किया। इनका मकबरा जो है ये बिहार सासाराम में है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे अकबर ने जो है एक शाही टकसाल की जो है स्थापना करवाई। कहाँ पे करवाई थी वो? दिल्ली में करवाई थी। और सबसे ज़्यादा जो या कह सकते हैं कि अलग-अलग प्रकार के जो सिक्के चलवाए, सबसे ज़्यादा वो अकबर ने ही चलवाए थे। दोस्तों डिटेल्स में कल का वीडियो होगा, अब थोड़ा सा चलिए इसको जल्दी कर लेते हैं आज। चलिए यहाँ पे आगे, निम्न में से कौन अंतिम मुगल सम्राट था? तो जल्दी से कमेंट करें आप सभी। तो अंतिम जो था ये था बहादुर शाह द्वितीय, आपका सी ऑप्शन हो जाएगा राइट। देखिए इनके बारे में आप क्या जानते हैं? तो ये जो थे अकबर द्वितीय, इनकी जो कह सकते हैं कि आपकी पेंशन बढ़वाने जो गए थे वो गए थे राजा राम मोहन राय। कहाँ पे गए थे? ये गए थे ब्रिटेन में। ब्रिटेन एक शहर है आपका, वहीं पे इनकी मृत्यु हो गई थी। कहाँ पे? ब्रिस्टल में। तो ये राजा राम मोहन राय जो थे इनकी मृत्यु भारत से बाहर हुई थी। कहाँ पे? ब्रिटेन में।
क्यों गए थे ये? क्योंकि ये अकबर द्वितीय जो थे, ये मुगल शासक, इनकी पेंशन बढ़वाने के लिए गए थे वहाँ पे। चलिए आगे, नोबेल पुरस्कार किसमें योगदान के लिए नहीं दिया जाता है? तो ये आपका हो जाएगा आपका डी ऑप्शन। और ये मैंने क्वेश्चन आपके लिए इसलिए रखा है क्योंकि आपको मालूम है कि नोबेल पुरस्कार जो दिया जाता है वो छह क्षेत्रों में दिया जाता है आपका, फिजिक्स, केमिस्ट्री और आपका बायो, और इसके बाद आपका इकोनॉमिक्स यानी कि आपका अर्थशास्त्र, और आपका यहाँ पे शांति, और आपका हो जाएगा यहाँ पे साहित्य। ठीक है, तो पीसीबीई शांति साहित्य आपका देख लेना अभी करंट का ये कि किस किस को मिला है अभी हाल ही में जो मिले थे, और आपका अर्थशास्त्र में खासकर देख लेना, इसका आ सकता है आपकी बार। और ये नोबेल पुरस्कार ये चला गया था अल्फ्रेड नोबेल की याद में, अल्फ्रेड नोबेल, अल्फ्रेड नोबेल की याद में चला गया था। और अल्फ्रेड नोबेल ने जो आविष्कार किया था वो किया था डायनामाइट का। चलिए आगे, भारत में प्रथम रेमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता कौन था? तो ये थे आपके आचार्य विनोबा भावे। डी ऑप्शन हो जाएगा इसमें राइट आपका। इसके बाद यहाँ पे ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र वालों को दिया जाता है? जल्दी से कमेंट करें आप सभी। ये दिया जाता है आपका साहित्य में। इसके बाद यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये जो है आपका ये है जेनेवा, आपका हो जाएगा इसमें डी ऑप्शन। जैसे मौसम का, इसके बाद आपका व्यापार का, स्वास्थ्य का, आपका एक जी सतहत्तर है उसका भी है। इसी के साथ साथ देखिए न्यूयॉर्क में कहीं का है, यूएनओ का है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी जो स्थापना हुई 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे पेरिस, इसमें किसका मुख्यालय है? ये है आपका इंटरपोल का मुख्यालय। इंटरपोल का यहाँ पे फुल फॉर्म क्या है देखिए, इंटरनेशनल पुलिस। ठीक है, पैसे पोल, पैसे हो जाएगा आपका पेरिस। चलिए आगे यहाँ पे, यहाँ पे राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये है आपका नागपुर में, इसको कहते हैं NEERI, N double E R I, national environment engineering research institute. इसका फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आगे, ये है आपका अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ? जल्दी से कमेंट करें आप सभी दोस्तों। तो ये हो जाएगा पैसे आपका पेरिस, बी ऑप्शन होगा इसमें। चलिए आगे सभी, यहाँ पे विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है, कहाँ पे है विश्व बैंक का मुख्यालय? तो ये है आपका वाशिंगटन डीसी में हो जाएगा आपका विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में। और अगर आपसे पूछा जाए एडीबी एशियाई डेवलपमेंट बैंक या एशियाई विकास बैंक का जो मुख्यालय है वो है आपका फिलीपींस की राजधानी कहाँ पे? मनीला में। अगर पूछा जाए आपसे विश्व बैंक या वर्ल्ड बैंक, उसका हो जाएगा वॉशिंगटन डीसी। अगर आपसे एशियाई का पूछा जाए तो वो हो जाएगा आपका फिलीपींस की राजधानी मनीला में। और ये आपके जो दिवस है वो भी आपसे पूछा जाएगा तो उनको भी आप कवर कर लेना। इसके बाद यहाँ पे भारतीय पेट्रोलियम संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? पेट्रोलियम संस्थान तो ये है आपका देहरादून में, सी ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपका राइट। इसके बाद यहाँ पे नेपाल की मुद्रा क्या है? नेपाल की मुद्रा ये हो जाएगा आपका इसमें ए ऑप्शन रुपया हो जाएगा। और आपका ये जो रुपया है ना, ये आपका देखो भारत की है, नेपाल की है, मॉरिशस की है। इसी के साथ साथ यहाँ पे देखिए जो टका है ये है आपकी बांग्लादेश की। बांग्लादेश की जो राजधानी है वो है आपकी टका। डॉलर वाले देख लेना कौन कौन से देश है, काफ़ी सारे आठ दस लिख लेना उसको। चलिए आगे, पुस्तक मिडनाइट चिल्ड्रेन किसने लिखी? ये लिखी थी, कमेंट करें आप सभी जल्दी से, सलमान रुश्दी हो जाएगा इसमें। चलिए आगे, प्रसिद्ध काव्य गीत गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो गीत गोविंद के जो रचयिता है ये है आपका जयदेव हो जाएंगे, बी ऑप्शन होगा आपका इसमें राइट। नृत्य से कुचिपुड़ी कहाँ का नृत्य प्रणाली है? ये कुचिपुड़ी है आपकी आंध्र प्रदेश की। तो इसमें ये जो टॉपिक है ना नृत्य का, आना ही आना है आपका एग्जाम में, तो इसको कवर कर लेना पूरा, और आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। इससे बेहतर है कि आपके जो बुक्स में दिया होगा चैप्टर उसमें से आप इसको कवर कर लेना। यहाँ पे आगे, मोटर कार के धुएं से मानसिक रोग पैदा करने वाले प्रदूषक है कौन से है? कमेंट करें आप सभी जल्दी से। तो ये हो जाएगा आपका, सॉरी ये हो जाएगा आपका बी ऑप्शन होगा इसमें लेड। और इसी के साथ साथ देखिए लेड सीसा और एक आपका जो निकलता है धुएं से कार्बन मोनोऑक्साइड, ये हानिकारक है।
आगे देखिए यहाँ पे, किस ऊतक के नख, खुर, सींग और बाल भी इसमें आ जाते हैं, तो इसमें किसके बने होते हैं ये? तो ये बने होते हैं आपके किरेटिन के। और जो ये देखिए नख है ना, नाखून, नखून आप काटते हैं दर्द नहीं होता उसमें। क्यों नहीं होता दर्द? क्योंकि ये जो है मृत कोशिका है। कैसी कोशिका है ये? मृत कोशिका है। इसमें जो आपका ब्लड सर्कुलेशन है वो तो चलता ही नहीं उसमें, तो ये मृत कोशिका है, इससे काट दो तो आपका इसमें दर्द नहीं होता। आपका सींग है ऐसे ही, जो आपका कच्चा सींग है तो उसमें तो निकलेगा, जैसे आपके नाखून है कच्चा आप काट दोगे तो उसमें ब्लड निकलेगा, और आपका जो आगे का हिस्सा होता है वो वो मृत कोशिका होती है। ठीक है, चलिए आगे, कौन सा रोग वंशानुगत रोग है या जन्मजात रोग है? तो ये आपका हो जाएगा, कमेंट करें आप सभी, हीमोफीलिया हो जाएगा आपका ये। हीमोफीलिया के साथ साथ कौन सा होगा? एक होगा वर्णअंधता या कलर ब्लाइंडनेस।